Hello friends, welcome to my channel Sarkari info Guru. तो दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं दोस्तों sevayojan पोर्टल के माध्यम से निकाली गई भर्ती के बारे में, जिसमें कि फ्रेंड्स आपके लिए 10th से लेकर ग्रेजुएशन, बीए, एमए, एमएससी यानी फ्रेंड्स आपने जो भी क्वालिफिकेशन की है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जॉब होने वाली है। और दोस्तों ये जो जॉब होने वाली है प्राइवेट से लेकर सरकारी सभी सेक्टर में होने वाली है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। आप दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप किए कंप्लीट देखना। तो दोस्तों अगर आप जॉब की तलाश कर रहे हैं तो दोस्तों अब आपकी तलाश ख़त्म होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी होने वाली है कि जो आपका rojgar mele का आयोजन किया जा रहा है ये कहाँ पर किया जा रहा है मैं आपको बताने वाला हूं, किस तारीख में किया जाएगा और आप किस तरह से इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा गोल्डन चांस होने वाला है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिसने दोस्तों 10th, 12th या फिर दोस्तों ग्रेजुएशन या कोई भी डिग्री की है। तो दोस्तों आइए बिना देरी किए चलते हैं आज की सबसे बड़ी अपडेट की तरफ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं sevayojan karyalaya mein rojgar Mela 19 अप्रैल को आयोजित किया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं जो आपका sevayojan पोर्टल के माध्यम से जो rojgar Mela आयोजित किया जाएगा वो उसका आयोजन 19 अप्रैल को किया जाएगा। मुरादाबाद आपका दोस्तों लोकेशन होने वाली है। दोस्तों क्षेत्रीय sevayojan karyalaya Moradabad द्वारा 19 अप्रैल को rojgar mele का आयोजन किया जाएगा। जिन बेरोजगार अभ्यर्थियों ने अपना पंजीकरण क्षेत्रीय sevayojan पोर्टल पर करा रखा है वह अपना यूज़र आईडी पासवर्ड का प्रयोग करके rojgar mele में भाग लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपको किस तरह से आवेदन करना है उसके लिए। तो फ्रेंड्स आपके लिए सबसे पहले sevayojan पोर्टल पर जाना है। sevayojan पोर्टल पर जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करें। अगर फ्रेंड्स आपको नहीं आता कि आप मोबाइल से sevayojan पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं, उसके लिए दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो मिल जाएगा, मैं आपको वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहां जाकर दोस्तों आप वीडियो देख सकते हैं किस तरह से आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है। फ्रेंड्स जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा वहां पर। जैसे ही आपको दोस्तों यूज़र आईडी पासवर्ड मिल जाएगा आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट में आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप फ्रेंड्स अप्लाई करेंगे आपके लिए 19 अप्रैल को मुरादाबाद में लोकेशन बता दी जाएगी कि आपको कहां पर आना है। फिर आपका फ्रेंड्स इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू में आपको अगर पास किया जाता है तो फ्रेंड्स आपके लिए अच्छी खासी सैलरी वाली जॉब मिल जाएगी, कोई भी परेशानी होने वाली बात नहीं है फ्रेंड्स। तो आपको दोस्तों उम्मीद है कि ये प्रोसीजर समझ में आया होगा। आगे हम बात करते हैं फ्रेंड्स, जिन बेरोजगार अभ्यर्थियों ने अभी तक अपना पंजीयन sevayojan पोर्टल पर ऑनलाइन नहीं कराया है वह अभ्यर्थी अपना पंजीयन sevayojan डॉट दोस्तों आपको साइट ये दे रखी है। अगर आपने अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, अगर कर लिया है तो वो फ्रेंड्स कोई बात नहीं है, अगर नहीं किया है तो फ्रेंड्स आपको ये साइट दे रखी है, इस साइट पर जाना है और वहाँ पर जॉब सीकर के रूप में करा सकते हैं। sevayojan अधिकारी का कहना है कि केवल जो रजिस्ट्रेशन यानी पंजीकृत अभ्यर्थी ही sevayojan karyalaya द्वारा आयोजित rojgar mele में भाग ले सकते हैं। यानी कि फ्रेंड्स, अगर आपने sevayojan portal पर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो कर लें, करने के बाद ही rojgar mele में हिस्सा लें। और फ्रेंड्स, rojgar mele में हिस्सा लेने से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद भी आपको फ्रेंड्स जॉब के लिए अप्लाई भी करना होगा sevayojan portal के माध्यम से ही। तो दोस्तों, अगर आपको ये प्रोसीजर नहीं आता तो दोस्तों आप हमें कमेंट करें, मैं आपको full process step by step अगली वीडियो बनाकर आपको बताने वाला हूँ। अगर दोस्तों आपको आता है तो दोस्तों कोई भी वाली बात नहीं है। तो दोस्तों अगर आपके लिए 10th से लेकर आप अगर जॉब की तलाश कर रहे हैं तो फ्रेंड्स आप इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें। अच्छी खासी सैलरी होने वाली है दोस्तों। इसमें मात्र क्या होता है, आपका डॉक्यूमेंट, आपको कंप्लीट डॉक्यूमेंट ले जाने होते हैं rojgar mele में। आप ऐसा नहीं है कि आप ऐसे ही rojgar mele में चले जाएं, आपको कंप्लीट डॉक्यूमेंट लेकर और दोस्तों थोड़ी सी तैयारी इंटरव्यू की करके जाना है। जैसे ही आप इंटरव्यू में पास हो जाएंगे और आपके डॉक्यूमेंट बिल्कुल सही पाए जाते हैं तो आपको फ्रेंड्स जब ही आपको जॉब दे दी जाती है। आपके लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी होने वाली है फ्रेंड्स ये। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी। दोस्तों इसी तरह की वीडियो का अपडेट सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और फ्रेंड्स दोस्तों में भी इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, जिससे कि दोस्तों उन्हें इस rojgar mele का आयोजन का पता चल सके और दोस्तों उन्हें रोजगार मिल सके। तो दोस्तों जब तक के लिए टेक केयर।